सो हेलो एवरीवन, हमने पिछली वीडियो में हमारा क्या ख़त्म किया था, हमने नोडल एनालिसिस ख़त्म किया था और उसके छः जो कॉमन चीज़ थी उनको चेंज करके देखा था, मेरे कर्व्स आईपीआर और वीएलपी कैसे चेंज होता है। बेसिकली मेरा वही था आईपीआर वीएलपी का main part, application part, nodal analysis हो गया, सब खत्म हो गया, ठीक है। अब रिजर्वायर Deliverability ख़त्म हुआ मेरा और Wellbore Performance ख़त्म हुआ। अब मेरे को देखना है Wellbore Deliverability, ठीक है। Wellbore Deliverability देखना है मेरे को, ये इसमें मैं देखूँगा मेनली चोक, और क्या देखूँगा, बहुत सारे कोरिलेशंस या इक्वेशन। नहीं, ये नहीं देखना है आपको, कोरिलेशंस और इक्वेशंस नहीं देखने, सिर्फ देखना है क्या, चोक देखना है मेरे को Wellbore Deliverability में। कोरिलेशंस अगर मैं बोइंगो या कंप्यूटर असिस्टेड है जो प्रोडक्शन की, वो वाली बुक उठाता हूँ तो उसमें चोक का अलग चैप्टर है और Wellbore Deliverability का अलग चैप्टर है, जिसमें ये दिए हैं, बहुत सारे फॉर्मूले दिए हैं। तो गेट के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट नहीं है, गेट के लिए, गेट के लिए वो इम्पोर्टेंट नहीं है। तो मैं सिर्फ चोक देखूँगा Wellbore Deliverability के नाम पर, भाई मेरा चोक क्या होता है। सिंपल सी आसान सी वीडियो रहेगी ये, ठीक है। और अगर आप बोलते हो भाई कहाँ से पढ़ना है मुझे, कंप्यूटर असिस्टेड से पढ़ो या पेट्रोविकी वगैरह ऑनलाइन साइट्स भी बहुत सारी है, कंप्यूटर असिस्टेड करके एक बुक है, उससे पढ़ो, बोइंगो, ठीक है। चोक, चोक बेसिकली अब हम पढ़ते हैं what is choke. चोक मैंने बताया था आपको, अगर स्टार्टिंग में आपको याद हो तो मेरा वॉल्स होते हैं वो तो फुली ओपन या फुली क्लोज होते हैं, मेरा चोक मेरा क्या होता है, पार्शली क्लोज या पार्शली ओपन। चोक कहाँ लगा रहता है मेरा, क्रिसमस ट्री के जस्ट बाहर, विंग वॉल के जस्ट बाहर मेरी क्या लगी रहती है, चोक। चोक मेरा क्या डिसाइड करता है, चोक का अगर मैं डायग्राम बनाऊँ ना, डायग्राम अगर लेमैन डायग्राम बनाऊँ, अगर आप इंटरनेट पे चोक के जो देखोगे ना तो आपको कॉम्प्लेक्स सा डायग्राम दिखेगा। अगर मैं लेमैन डायग्राम बनाऊँ ना, अगर लेमैन डायग्राम बनाऊँ तो ये, ये मेरा पाइप है, एक तरह से सोचो कि ये मेरा पाइप है, ये वाला, ये वाला पाइप है, और बीच में ऐसे कुछ करके प्लेट्स लगी हुई है जो बंद हो जाती है, जो मतलब बंद करने लग जाती है, ऐसे सर्कल को, पाइप को बंद करने लग जाती है। कैसे, अगर मेरा यहाँ पे कुछ वॉल्व है या घुमाने वाला कुछ है, उसकी इस चीज़ को मैं घुमा के ये मेरा क्या होने लग जाता है, बंद होने लग जाता है, ऐसे बंद होने लग जाता है धीरे धीरे। और जितना मेरे को बंद करना होता है, जितना मेरे को फ्लो रेट लेना होता है, उतना ही मैं बंद करता हूँ, उतना, और उससे आगे मैं फ्लो रेट ले लेता हूँ। क्या बस चोक का यही काम है क्या कि मेरा कि फ्लो रेट मेरा जितना है उतना ही लेना या कम ज़्यादा करना? नहीं, चोक अगर हम इंजीनियरिंग में जाए ना, ये तो लेमैन की भाषा में हो गया कि मेरा चोक क्या करता है, चोक बेसिकली मेरा फ्लो रेट कंट्रोल करता है। पर अगर मैं इंजीनियरिंग की लैंग्वेज में बोलूँ ना, तो मैं ऐसे नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा चोक क्या करता है मेरा, पी वेल हेड फिक्स करता है, और क्या पी वेल हेड फिक्स हुआ तो पी डब्ल्यू एफ फिक्स करता है, ठीक है। पी वेल हेड यहाँ पे मेरी वॉल्व आएगी, पी वेल हेड आएगा, फिर ये मेरा वेल जा रहा है पी डब्ल्यू एफ, यानी चोक जो है मेरा P well head and P, P W F ये फिक्स करता है, ठीक है। पी वेल हेड कैसे फिक्स करता है वो मैं बताऊंगा कैसे फिक्स करता है, पर बेसिकली मेरा ये चीज़ पी वेल हेड और पी डब्ल्यू एफ फिक्स करता है। कितने टाइप्स की वॉल्व होती है मेरी? मेरी दो तरह की वॉल्व होती है, एक होती है पॉजिटिव वॉल्व, ओ सॉरी वॉल्व बोल रहा हूँ, चोक, ठीक है। एक होती है मेरी पॉजिटिव चोक, सॉरी अगर मैंने वॉल्व कहीं बोल दिया, और चोक ही है इस चैप्टर में, वॉल्व्स नहीं है। पॉजिटिव चोक, चोक क्या होती है मेरी? Partially open partially close. Valve क्या होती है? Fully open fully close. Positive choke रहती है मेरी एक ही डायमीटर की, यानी कि मैं एक ये वाला टूल रहेगा ना, जो मेरा ये वाला टूल, ये फिक्स रहेगा इसका डी वन और डी टू, मैं उठा के लेके आऊँगा और उसके आगे घुमा के फिक्स कर दूंगा, उसमें क्या नहीं रहेगा, ये चीज़ नहीं रहेगी। एक होती है मेरी एडजस्टेबल चोक, एडजस्टेबल चोक, उसमें क्या रहेगी मेरी, ये रहेगी ऊपर से घुमाने वाला, तो ये प्लेट क्या होती रहेंगी, बंद होती रहेंगी या क्लोज ओपन होंगी, ठीक है। यानी डी टू मेरा क्या हो सकता है, एडजस्ट हो सकता है, और पॉजिटिव चोक में मेरा D two is not adjustable, D two मेरा क्या रहता है, डी टू मेरा क्या रहता है, फिक्स रहता है, ठीक है। और इसके कंसेप्ट मैंने बता दिया, placing a choke is at well head means place, uh, fixing well head pressure, placing choke means fixing well head pressure. क्यों करते हैं हम ऐसा चोक फिक्स क्यों करते हैं, अब ध्यान से सुनना थोड़ा, इसका मैं बेसिक कंसेप्ट बता रहा हूँ। जो मेरा फ्लो रेट रहता है ना, यहाँ से अंदर गया ना, यहाँ से आउट हुआ और मेरा आगे किस में जाता है, पी सेपरेटर में जाता है। इतना क्लियर, इतना क्लियर। तो ये जो मेरी डाउनस्ट्रीम वाली रहती है ना, डाउनस्ट्रीम, ये डायरेक्ट पी सेपरेटर में ही चला जाता है, इसमें स्टेजेस सेपरेशन वगैरह रहती है, उसमें मेरा प्रेशर क्या होता रहता है, ऊपर नीचे होता रहता है, ऊपर नीचे, समझ रहे हो। मान लो ये तो मेरी सरफेस फैसिलिटी है ना, जो मैं पी सेपरेटर से दिखा रहा हूँ, सरफेस फैसिलिटी मेरी बहुत ज़्यादा होती है, पूरा बहुत बड़े प्लांट्स होते हैं, तो वहाँ पे मेरा क्या होता रहता है, प्रेशर अप डाउन होता रहता है। और ज़रूरी नहीं है ये एक ही वेल है, एक वेल मेरा किससे कनेक्टेड होता है, ये वेल, ये वाली जो पाइप है, ये मेरा दूसरे ऐसे ऐसे कर करके मेरे जो दूसरे वेल्स हैं, एक फील्ड में मान लो एक वेल तो होगा नहीं, हज़ार पाँच सौ छः सौ वेल होंगे, तो पाँच सौ छः सौ वेल मेरे आके ज्वाइन होते हैं एक जगह पे, और एक जगह पे मेरा क्या फिर सरफेस फैसिलिटी में, तो मेरा ऐसे तो पी वेल हेड कभी फिक्स ही नहीं हो पाएगा अगर मान लो मेरा चोक नहीं है। क्यों? क्योंकि मेरा आगे तो वेल और भी वेल कनेक्टेड है ना, तो, तो अगर उस वेल में मेरा कुछ प्रेशर चेंज हुआ तो पी वेल हेड बदल जाएगा।
बदल जाए, इसलिए मेरा चोक लगाते हैं ताकि मेरा पी वेलहेड, ये चोक मेरा क्या करता है, ध्यान से सुनना, चोक मेरा क्या करता है, एक तरह से डिस्कनेक्शन, डिस्कनेक्शन क्रिएट कर देता है यहाँ पे, प्रेशर डिस्कनेक्शन। मतलब चोक से इधर कुछ भी प्रेशर चेंज होता रह जाए इसको कोई मतलब नहीं होगा, ये पी वेलहेड मेरा क्या रहेगा, फिक्स रहेगा। एक तरह से डिस्कनेक्शन क्रिएट करता है, सिर्फ फ्लो ही नहीं कंट्रोल करता, डिस्कनेक्शन भी क्रिएट करता है। क्या क्रिएट करता है, डिस्कनेक्शन ऑफ प्रेशर, प्रेशर का डिस्कनेक्शन। जो मैंने नोड में पढ़ा था ना, नोडल एनालिसिस में प्रेशर डिस्कनेक्शन, ये प्रेशर डिस्कनेक्शन करता है यहाँ पे। कैसे करता है, कैसे करता है हम देखेंगे अब कैसे करता है, ठीक है। इतनी सी बात मेरे को क्लियर हो गई भाई, चोक का मेरा क्या काम रहता है। चोक का मेरा पी वेल हेड मेंटेन करना रहता है, फिक्स करना रहता है। कैसे, इसके नीचे तो मेरे बहुत सारी सरफेस फैसिलिटी है, कहीं पे भी जरा सा भी प्रेशर चेंज हुआ मेरा डायरेक्ट पी वेल हेड पे फर्क पड़ेगा। चोक क्या कर देता है, पी वेल हेड को फिक्स कर देता है, यहाँ पे प्रेशर डिस्कनेक्शन बना देता है किसी तरह से, ताकि मेरे जो downstream, downstream in the sense ये अपस्ट्रीम हुआ, अपस्ट्रीम मतलब मेरा उधर से जो इनलेट है, इनफ्लो और आउटफ्लो डाउनस्ट्रीम, ये वो वो वाला अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम नहीं है, ऑयल एंड गैस वाला जिसमें वो रहता है रिफाइनरी वगैरह। इसमें मतलब इन जो मेरा इनफ्लो हो रहा है उसको अप अपस्ट्रीम बोल देते हैं, यानी कि मेरा जो ऊपर से आ रहा है इनफ्लो में और आउटफ्लो में डाउनस्ट्रीम, ऐसे बोल देते हैं, ठीक है। तो मेरा जो ये है ना प्रेशर डिस्कनेक्शन कर देता है between upstream pressure and downstream pressure, ठीक है। इतना क्लियर, इतना क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। सिंपल भाषा में बताया आपको। अब बताता हूँ मैं कैसे, कैसे क्या करता है, कैसे डिस्कनेक्शन होता है। ये डायग्राम आपकी नोटबुक में बन गया होगा, ठीक है। इसका चौक का डायग्राम किस पे, गूगल पे जाके भी देख सकते हो, वहाँ पे आपको अच्छे से दिख जाएगा। कुछ इस तरह का रहता है चौक का डायग्राम, मतलब असलियत ये मैंने लेमैन वाला वो बनाया है। फ्लो हम यहाँ से भी ले सकते हैं, यहाँ से भी ले सकते हैं, इस तरह का रहता है सिलेंडर टाइप का। अगर आपने इंटर्नशिप वगैरह करी होगी कभी फील्ड में तो वहाँ पे देखा होगा आपने चौक लगा हुआ, विंग्स के, विंग वॉल के साथ में चौक लगा हुआ। या अगर आप फ्यूचर में कभी इंटर्न करोगे तो देखना वहाँ पे, अगर फील्ड में जाते हो तो देखना वहाँ पे। या जो हाँ धनबाद के बच्चे हैं, I S M Dhanbad के, तो I S M Dhanbad के बाहर क्रिसमस ट्री पड़ा हुआ है, क्रिसमस ट्री के बाहर क्रिसमस ट्री पे वहाँ पे लगा हुआ है, चौक लगा हुआ है क्रिसमस ट्री के ऊपर, वहाँ पे शो के लिए रखा हुआ है मॉडल, तो वहाँ पे चौक लगा हुआ है, तो देखना कैसा सा होता है, ठीक है। अपना इतना कंसेप्ट क्लियर। अब देखो मेरा जो चौक होता है ना, चौक के थ्रू मेरा प्रेशर ड्रॉप होता है बहुत अच्छे खा, अच्छा खासा। मान लो मेरा ये चौक है, यहाँ से मेरा P1, यहाँ से मेरा P2, प्रेशर ड्रॉप होता है P two upon P one. हमारा इतनी जल्दी प्रेशर ड्रॉप हो जाता है कि हमारे हीट को ना इंथैल्पी होती है, जो एच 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 इंथैल्पी होती है, उसको चेंज होने का मौका नहीं मिलता इतनी जल्दी। तो कई बार आप वेल में भी देखोगे या ऑनलाइन आती रहती है उसमें, किस पे, सोशल साइट्स पे, सोशल मीडिया साइट पे आती रहती है, उसमें बर्फ़ जमी रहती है वेल में। राजस्थान में वेल है, मतलब Rajasthan in the sense desert में वेल है, दुबई वगैरह या जिनमें भी डेजर्ट में वेल है, पर वेल हेड पे बर्फ़ जमी रहती है, आपने देखा होगा, देखा होगा आपने, सोशल मीडिया पे वायरल होती रहती है ये चीज़ें कि मेरी वेल हेड वहाँ पे बर्फ, वो इसी का होता है, वो जूल थॉम्सन इफेक्ट होता है। क्यों? मेरा प्रेशर ड्रॉप हो गया, कांस्टेंट इंथैल्पी है यानी आइसेंथैल्पी प्रोसेस और जूल थॉम्सन, अगर एकदम से मेरा प्रेशर ड्रॉप होए, जूल थॉम्सन इफेक्ट क्या कहता है, अगर मेरा प्रेशर ड्रॉप होए कीपिंग इंथैल्पी कांस्टेंट, तो मेरा टेम्परेचर भी ड्रॉप हो जाता है, नीचे आ जाता है, एकदम से, एकदम से नीचे आ जाता है। तो यहाँ पे कंडेंसेट बन जाते हैं उसके, कंडेंसेट किस पे, पाइप के साइड में, उसको भी एडजस्ट करता है प्रोडक्शन इंजीनियर। जो वो बने रहते हैं ना कंडक्शन, वो बेसिकली किसी ने एडजस्ट नहीं किया होता T two upon T one, यानी कि temperature at T one and T two, तब मेरे कंडेंसेट बनते हैं। अब इस फॉर्मूले के, इस फॉर्मूले पे आ जाइए। इस फॉर्मूले में मेरा क्या हो रहा है भाई, पी टू मेरा है down outlet, P one inlet, downstream upstream, ठीक है, आउटलेट इनलेट। के मेरा क्या है, K is equal to C P upon C V, ठीक है, two upon K plus one. ये फॉर्मूला कैसे आया, ये फॉर्मूला याद करना है, हाँ याद करना है, ठीक है। कैसे आया, थर्मोडायनेमिक्स पढ़ी होगी आपने, यहाँ पे इसकी डेरिवेशन नहीं करवा रहा मैं क्योंकि डेरिवेशन is not important, वो टाइम खा जाएगी। तो थर्मोडायनेमिक्स पढ़ी होगी आपने, तो उसमें ये पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ी थर्मोडायनेमिक्स तो सर हम कहाँ से पढ़े, हम सर पढ़ेंगे पी के नाग करके एक बुक आती है थर्मोडायनेमिक्स की, पी के नाग, ऑनलाइन मिल जाती है उसकी ई बुक, उस बुक से पढ़ेंगे हम, ठीक है। ये फॉर्मूला क्या लिखा है मैंने, P two upon P one, two divide by K plus one, K upon K minus one, ठीक है। अब इस फॉर्मूले का सिग्निफिकेंस क्या है, ये मेरा रिलेशन बता रहा है P two upon P one और के, के यानी C P upon C V, ठीक है।
अरे थर्मोडायनेमिक्स तो हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी होगी, इलेवेंथ क्लास में भी ये पढ़ा हुआ। C P upon C V रहता है, के रहता है मेरा K P V gamma is equal to C, adiabatic P V K is equal to C, isenthalpic process, ये तो हमने इलेवेंथ क्लास में भी पढ़ा है, तो इस पर ज़्यादा कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। तो two K plus one raise to power K upon K minus one. For natural gas मेरा के क्या रहता है वन पॉइंट टू एट, ठीक है। तो मेरा क्या ये पूरी वैल्यू बनती है P two upon P one is equal to nearly point five five for natural gas. अगर आप सॉल्व करोगे वन पॉइंट टू एट इसमें पुट करोगे तो ये मेरी क्या बनेगी, पॉइंट फाइव फाइव वैल्यू बनेगी, ठीक है। इतना क्लियर मेरे को। अब देखो डस्टर कहाँ गया, अच्छा ये रहा। वही कंफ्यूज नहीं हो रहा, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ इतना ही पढ़ना है, फालतू किसी क्वेश्चन में नहीं जाना, जितना मैं याद करने को बोल रहा हूँ इतना याद करना है, ठीक है। पी टू अपॉन, अब देखो मेरा होता है एक सुपरसोनिक फ्लो होता है और सबसोनिक फ्लो होता है, वो समझ लेते हैं पहले क्या होता है। Supersonic and subsonic. Supersonic flow मतलब मेरी जो वेलोसिटी रहती है ना वो ज़्यादा रहती है वेलोसिटी ऑफ साउंड से। सबसोनिक मतलब मेरा जो वेलोसिटी रहती है ना वो कम रहती है वेलोसिटी ऑफ साउंड से, ठीक है। अगर मेरे चोक के थ्रू फ्लो हो रहा है, या तो वो उसकी जो अंदर से फ्लो हो रहा है उसकी वेलोसिटी वेलोसिटी ऑफ साउंड से ज़्यादा होगी या उससे कम होगी। अगर कम होगी तो सबसोनिक बोलूँगा, अगर ज़्यादा होगी तो सुपरसोनिक बोलूँगा। अब मेरा फ़ायदा क्या रहता है, प्रोडक्शन इंजीनियर किसमें, इसमें रखने की कोशिश करता है सुपरसोनिक, यानी कि मेरी वेलोसिटी किससे, वेलोसिटी ऑफ फ्लो किससे ज़्यादा हो, वेलोसिटी ऑफ साउंड से। इसी से जैसे ही मेरी वेलोसिटी ऑफ साउंड से ज़्यादा होएगी ना, मान लो ये मेरा चोक है ना, उसी पॉइंट पे डिस्कनेक्शन हो जाएगा। मतलब जो इधर की जो जितनी भी सरफेस फैसिलिटी है उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरा वेल हेड फिक्स हो जाएगा, और जो ये मेरा है ऊपर जितने भी मेरे प्रेशर चेंज हो रहे हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये मेरा क्या कर देता है, डिस्कनेक्शन कर देता है एक तरह से। चोक अगर देखोगे ना बहुत बड़ा चैप्टर है, इसमें कंडेंसेट वगैरह भी फॉर्म होते हैं, जैसे मैंने जूल थॉम्सन वगैरह बताया, पर वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। जूल थॉम्सन इफेक्ट पढ़ लेना चाहे, पर इतनी वो डीप में जाने की जरूरत नहीं है, उसकी क्वेश्चंस भी बहुत सारी आती है, ठीक है। तो सुपरसोनिक पे मेरा क्या होगा, मेरा डिस्कनेक्शन हो जाएगा। ओके, के मेरा, अब अगर मैं ना प्लॉट करता हूँ flow rate Q versus P two upon P one, ये मेरा पॉइंट फाइव फाइव है, इसको बोलूँगा मैं क्रिटिकल, इसको सब क्रिटिकल। इसमें मेरा क्या रहेगा, सुपरसोनिक फ्लो रहेगा, यानी कि सोनिक। इसमें मेरा क्या रहेगा, सब सोनिक। सब क्रिटिकल में कौन सा रहेगा, सब सोनिक। यानी अगर मेरा P two upon P one less than point five five है तो मेरा फ्लो रेट और पी वेल हेड क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरा आगे डाउनस्ट्रीम में, और उससे आगे मेरा क्या फर्क पड़ने लग जाएगा, उसको चेंज होने लग जाएगा P two upon P one की रेशियो, पर उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इतना क्लियर? बस ये डायग्राम, इतना ही डायग्राम में यही पढ़ना है, ठीक है, अपने को ये क्लियर हो गया। बस इतना ही, इतना ही है ये चैप्टर जो है मेरा चोक का चैप्टर इतना ही है। अगर मैं चोक का चैप्टर देखूं भाई तो अगर मैं टेम्परेचर देखूं, अगर मैं टेम्परेचर देखूं, टेम्परेचर के उससे देखूं, मैंने क्या रिलेशन लिखवाया था, एक रिलेशन ये इंपॉर्टेंट है। अगर मेरे को बता पूछ लिया भाई मेरा के इतना है, गेट में पूछ लिया तो मेरा पी टू के दे दिया और पी टू दे दिया, पी वन पूछ लिया, या पी वन दे दिया मेरे को पी टू पूछ लिया, तो मैं ऐसे निकाल दूंगा ये फॉर्मूला यूज करके। दूसरा मैंने क्या बोला था, P V K is equal to constant for isenthalpic process. अगर यहाँ पे मैं V P V is equal to Z N R T होता है फॉर रियल गैस, अगर मैं ये चीज़ वी की जगह Z N R T upon P करता हूँ और ड्राइव करता हूँ तो मेरा जो T two upon T one आएगा ना, ये आएगा भाई। यानी कि मेरे को अब मेरा टेम्परेचर पता लग गया टी वन और टी टू। अगर ये मेरा टी टू टेम्परेचर किस में गया, नेगेटिव में गया, यानी कि मेरे कंडेंसेट फॉर्म हो जाएंगे। मेरे को T two T two condensate form करने के लिए या मैं हीटर लगाता हूँ वहाँ पे ताकि मेरे कंडेंसेट फॉर्म ना हो, हीटर वगैरह वो अलग बात है, पर ये डाउनस्ट्रीम अपस्ट्रीम के बीच में रिलेशन बस इतना ही है अपना चोक में, ठीक है, क्लियर। इतना ही चोक में ये अपना चोक खत्म होता है, ये अपना ये वाला चैप्टर टॉपिक खत्म होता है बस। अब मैं एक कोरिलेशन बताऊंगा, कोरिलेशन वो इंपॉर्टेंट है, पर अगर आया तो गेट में देना चाहिए उनकी वैल्यू, वो इंपॉर्टेंट है, तभी मैं ये बाद में बता रहा हूँ। चोक मेरा वहीं तक था, पर ये गिलबर्ट कोरिलेशन बता रहा हूँ मैं। इसमें मेरा क्या बोलता है कि पी वेल हेड है ना जो आपका, वो C G L R M, ये किसने दिया था, गिलबर्ट ने दिया था ये रिलेशन। अगर मेरा गैस लिक्विड रेशियो इतनी आ रही है, flow rate Q upon S की पावर एन, इसने एम की वैल्यू क्या दी थी, टेन, सॉरी सी की वैल्यू टेन, एम की value point five four six, N की वैल्यू वन पॉइंट एट नाइन। मैं भी देख के लिख रहा हूँ क्योंकि मेरे को याद नहीं है, पर अगर दिया गेट में तो ये वैल्यूज गिवन होंगी और ये फॉर्मूला गिवन होगा। टेस्ट सीरीज वगैरह में भी आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। पी वेल हेड कैलकुलेट करना। इसमें अब देख लेते हैं यूनिट्स हमारे क्या क्या हैं। यूनिट्स पी वेल हेड मेरा P S I, C constant है मेरा, G L R, standard cubic feet, standard cubic feet per barrel, क्योंकि गैस टू लिक्विड रेशियो है, flow rate barrel per day. S, S क्या मेरा डायमीटर डी टू, जो डी टू डायमीटर बताया था ना, diameter of choke in one point sixty four inch, यानी कि मैं चोक का जो डायमीटर मेजर करता हूँ ना वो two one upon sixty four inch ऐसे मेजर करता हूँ। तो मेरे को क्या पुट करना है एस में, अगर मेरे को ये वाली गिवन है तो मैं टू पुट करूंगा, टू, ठीक है। One upon sixty four inch in one upon six, S is S is diameter in one upon sixty four inch. तो अगर two one upon sixty four inch given है तो मैं क्या पुट करूंगा, टू। इतना क्लियर, सीधी सी बात, सिंपल, इतना क्लियर हो जाना चाहिए आपको। और तो अपना इसमें चौक में हाँ ख़त्म, चौक बस यही गिलबर्ट और एक रोस करके आता है, रोस के ऐसे चार कोरिलेशन आके आते हैं जो कंप्यूटर असिस्टेड में देखोगे उसमें बिल्कुल सेम यही वैल्यूज रहती हैं, सिर्फ एम एन और सी की वैल्यू बदलते रहते हैं हम, क्यों, P, P well head calculate करने के लिए, ठीक है। क्लियर अपने को इतना, अपने को इतना क्लियर है भाई, सिंपल। अब मैंने एक वो बताया था स्टार्टिंग में नोडल एनालिसिस में कुछ डिसकनेक्शन करके, तो डिसकनेक्शन अब मेरे को पता लग चुका है चौक में होता है। तो अगर मैं वेल हेड को नोड लूँ ना, वेल हेड को, ये मान लो हो गया मेरा आईपीआर इनफ्लो यहाँ से लेके यहाँ तक, अगर मैं वेल हेड को क्या लूँ, नोड लूँ, नोडल एनालिसिस मैंने पढ़ लिया तो मेरे को पता है कैसे लेते हैं वेल हेड को नोड, ठीक है। अब यहाँ पे तो मेरा डिस्कनेक्शन हो रहा है तो पी सेपरेटर का क्या फ्लो लाइंस का जो भी लॉस होता रहे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, किससे, पी वेल हेड से, पी वेल हेड चेंज ही नहीं होगा आपका। आप इसमें चाहे मेरा जितना मर्जी फ्रिक्शन ड्रॉप हो, चाहे जो मर्जी हो, इसका मेरे इससे कोई लेना देना नहीं है, यानी डिस्कनेक्शन हुआ हुआ है तो मेरा बी एल पी क्या बनेगा, मतलब आउटफ्लो परफॉर्मेंस का क्या बनेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगा, जो कि मेरा पी वेल हेड के इक्वल होगा। क्यों, क्योंकि इससे आगे तो मेरा डिस्कनेक्शन ही है भाई। तो बस मेरा जो आउटफ्लो दिखाएगा वो आउटफ्लो दिखाएगा कि मेरा क्या, मेरा पी वेल हेड ही डिलीवर हो रहा है बस, क्योंकि इससे आगे डिस्कनेक्शन हो रखा है, ठीक है। ये क्लियर है, स्ट्रेट लाइन दिखाएगा। ये आप किसमें भी देख सकते हो, पेट्रोविकी की साइट में अच्छे से पढ़ सकते हो।
ठीक है, clear. P well head straight line कैसे आई, पी वेल हेड, ओके। तो ये मेरा चौक खत्म हुआ, यहीं पे मेरा सब खत्म होता है। पहला चैप्टर, पहला जो भी I P R V L P हम बोल देते हैं और चौक बोल देते हैं, Wellbore Deliverability वगैरह। यहाँ पे मेरा एक प्रोडक्शन का मेजर पैट, अ, पार्ट जो है ना, मैं बोलता हूँ कि मेरा एंड हो गया, major part of production end हो गया। पर अभी और भी बहुत सारे पार्ट्स बने हैं, जैसे कि आर्टिफिशियल लिफ्ट और आगे वर्क ओवर वेल कंप्लीशन वगैरह। तो हम इसके बाद अब देखेंगे आर्टिफिशियल लिफ्ट। आर्टिफिशियल लिफ्ट में हम कैसे एंटर करेंगे, हम एंटर करेंगे I P और वी एल पी के बीच में रिलेशन देखेंगे कि क्यों रिक्वायरमेंट होती है हमें आर्टिफिशियल लिफ्ट की। चलो वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम, इसी से कनेक्ट करके हम आर्टिफिशियल लिफ्ट में उतरेंगे, ठीक है। अपना यहाँ पे क्लियर क्वेश्चन मेरे उन दोनों पे इक्वेशन पे आ सकता है, P two upon P one, T two upon T one पे एक, एक, अ, क्वेश्चन आ सकते हैं, वो आपके न्यूमेरिकल लेक्चर सीरीज में कवर हो जाएँगे, इतनी बड़ी बात नहीं है वो, ठीक है। चलो thank you.